मेरा नाम आचार्य सत्यदेवानंद अवधूत है। मैं आनंद मार्ग प्रचारक संघ के संन्यासी हूँ। आनंद मार्ग प्रचारक संघ 1955 बिहार के जमालपुर में स्टार्ट हुआ और करीब 210 कंट्री में इसका ब्रांच है। इसका एक मुख्य उद्देश्य यही है, आत्मोक्षार्थम जगत हिताय च, यानी आत्मा की मुक्ति के लिए ध्यान, मेडिटेशन, अष्टांग योग साधना है। यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार ध्यान धारणा समाधि, ये ये अष्टांग योग साधना को लेके चलते हैं। और ये जो है राजाधिराज योग, ये हम लोगों का मुख्य है राजाधिराज योग। और योग जो है, योग का मैं डेफिनेशन बता रहा हूँ कि संजोगो योगो युक्तुक्ते जीवात्मा परमात्मा, जीवात्मा को परमात्मा में मर्ज करना ही योग है। जैसे one plus one equal to two होता है, लेकिन नहीं, जैसे उसमें योग में क्या होता है, one plus one equal to one, यानी यूनिफिकेशन। जैसे हम एक ग्लास में शुगर डाल देते हैं तो एक दो सत्ता है लेकिन एक सत्ता मिल जाता है। उसी तरह आत्मा को परमात्मा में मर्ज कर देना ही ये योग है। योग में क्या होता है कि आसन एक पार्ट है, आसन आसन एक फिजिकल फिट रखने के लिए, फिजिकल फिट रखने के लिए एक आसन है। हम लोग के गुरुदेव ने एक कौशिकी और तांडव दिए हैं जो कि फिजिकल फिट रहे। और हम लोग का मुख्य है एक तो साधना हो गया, एक सेवा हो गया। सेवा मतलब क्या आता है हम लोग का कि स्कूल है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, हम लोग का गुरुकुल यूनिवर्सिटी भी चलाते हैं। और एमर्ट नाम का एक संस्था है, Anand Marg universal relief team, ये पूरे वर्ल्ड में रिलीफ का काम करते हैं। जहाँ भी भूकंप आता है, बाढ़ आता है या मैन मेड क्लाइमिटी आता है तो तो उसका वहाँ पे जा कर के हमारा वॉलंटियर्स पूरे वर्ल्ड में काम कर रहे हैं, तो वहाँ जा कर के सेवा का काम करते हैं। और कहीं भी जैसे अभी कोविड का चल रहा था तो हम लोग करीब यहाँ पे हैदराबाद में ट्वेंटी डेज लगभग जो है लोगों को भोजन कराया था लास्ट ईयर। और ऐसे हर जगह हम लोगों का रिलीफ का काम चलते रहता है पूरे वर्ल्ड में। Even Anand Marg NGO UNO से रिकॉग्नाइ रजिस्टर्ड है, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन एनजीओ।
इसका जो है दो मेंबर्स हमारे यूनाइटेड नेशन में इसका मेंबर के रूप में रजिस्टर्ड है। और पूरे वर्ल्ड में ही हमारा आनंद मार्ग का एक सेवा का काम कार्यक्रम लेके चल रहा है। और हैदराबाद में, सैदाबाद में हम लोग का आश्रम है, वहाँ पे स्कूल चलते हैं जहाँ पे कि 200 स्टूडेंट पढ़ते हैं, जो गरीब है, जो फीस ज़्यादा नहीं भर सकते हैं। हम लोग का कॉमर्शियल नहीं है स्कूल, एक सेवा का काम करके हम लोग चलते हैं। चिल्ड्रंस होम चलता है और ऐसे काम हम लोग का भी चलता है, जैसे कि गौशाला है हम लोग का महबूब नगर में ग्यारह एकड़ लैंड है, ज़मीन है, वहाँ पे गौशाला है। फिर वृद्धाश्रम खोलने की बात चल रहा है, वृद्धाश्रम और मेडिकल यूनिट भी वहाँ पे हम लोग खोलेंगे। दूसरा हम लोग का आंध्र प्रदेश में भी है, विशाखापट्टनम में है। विशाखापट्टनम में करीब वहाँ पे थर्टी स्टूडेंट जो चिल्ड अनाथ आश्रम है, मतलब हम लोग अनाथ नहीं बोलते हैं उसका, सबका तो परमात्मा ही है सब पर फादर, अनाथ नहीं बोलते हैं हम लोग, होम बोलते हैं, चिल्ड्रंस होम बोलते हैं। तो वहाँ पे विशाखापट्टनम, हैदराबाद में भी है, विशाखापट्टनम में भी है, और, और हम लोग का मंत्रालय में भी हम लोग का ज़मीन है, वहाँ पे हम लोग एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। मास्टर यूनिट के नाम से वहाँ पे एक्टिविटीज़ हम लोग करेंगे। हाँ, तो हम लोग मतलब service to humanity, service to God, मानव सेवा ही माधव सेवा है। मतलब मनुष्य की सेवा करेंगे तो परमात्मा खुश होंगे। इसलिए इस धरती पे मनुष्य जो है, मनुष्य ही नहीं, जीव जंतु लता गुल्म, ये पेड़ पौधे जो हम लोग को ऑक्सीजन देता है, उसकी भी सेवा करना है। ऐसे नहीं कि सिर्फ मानव सेवा करना है, पेड़ पौधे जीव जंतु को भी आप सेवा करेंगे, एक नेचर को यदि आप बरकरार रखेंगे तो वो भी आपको केयर करेंगे। जैसे कि प्लांट है, प्लांट को लोग अभी काट रहे हैं और लगा नहीं रहे हैं, उसको लगाना चाहिए। जैसे मान लीजिए पाँच फाइव प्लांट्स लगाए का, काटे तो हम फिफ्टी प्लांट्स लगाना है, तो नेचर क्लाइम नेचर जो है एक बैलेंस रहेगा, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम हो सकता है धरती पे। ओम मध्वातारितायते मधुक्षरन्तु सिन्धवः माध्वीर्नः सन्तोषधि मधुनक्तमुतशशो मदमत्पार्थिवं रजः मदिद्यौरस्तु न पिता मधुमान्यो वनस्पति मधुमास्तु सूर्या माधिर्गावो भवन्तु न। ॐ मधु ॐ मधु।
आज का यह गृह प्रवेश हर प्रकार से सार्थक हो और इन गृहवासियों के लिए यह गृह मधुमय हो। हमारे अशोक रेड्डी के यहाँ हम लोग गृह प्रवेश आज किए और तीन घंटे का अखंड कीर्तन अभी शुरू है और हम लोग ये आशा करते हैं कि ये सुखी रहें और ये इसी के साथ हम अशोक रेड्डी जी को आशीर्वाद मतलब परमात्मा की तरफ से ये कामना करते हैं कि खुश रहें और मधुमेह हो। अशोक रेड्डी जी बहुत अच्छे आदमी हैं और सेवा का कार्यक्रम करते हैं और मेंबर भी हैं, आनंद मार्ग के मेंबर हैं। ठीक है, अच्छा है, आपने सेवा काम कर रहे हैं उसमें खुश है और अब नया घर लिए हैं उसके लिए अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। आते हैं जो भी रिलीफ का काम करते हैं तो रिलीफ लोग जो काम होता है तो हम लोग रिलीफ का काम एक्टिविटीज़ करते हैं, ऐसा है।